हाव रूफिक्स वान प्लास एट फास्ट चार्जिंग नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सबीका तिकराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको वताऊंगा कैसे आप जो है चार्जिंग नॉट वर्किंग सॉल्फ किसे कर सकती हैं कई वर्दोस्तों हमारे देवाइस में चार्ज होना बन पर जाते मोबाइल चार्जिंग बिलकुल स्टॉप हो जाते तो आपको क्या करना चाहिए क्या क्या सॉलूशन आपको करना होगा ठीक है वीडियो को अन तक देखे मैं आपको यहाँ पर कु बैल आइकुन को क्लिक करें टाकि आपको लेटेस अब्डेट मिल सकें अगर आपको ओनलाइन पैसा कामाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप आप में ट्विटर पर फॉलो करके मे करें आप सेटिंग पर जाए स्क्रॉल डाउन करें ठीक है बैटरी के ऑप्षिन पर जाकि एक बार बैटरी चार्जिंग अप्टिमाइस चार्जिंग को आफ करके वह उसको चेक करें वह काम कर रहें आपका जो दोस्तों यहां पर एडप्टर चार्जिंग का वह फास्ट सपोट होना चाहिए आपकी usb केबल फास्ट चार्जिग सापोट होना चाहिए और water होगा तभी फास्ट चार्जिंग ना काम करेगा ठीक है तो सबसे पहले तो आप अपने चार्जर को देखिए अगर आप कि सीवी से स्थे वाले चार्ज़र को यूज तो ओरिजिनल चार्जर आप यूज करके देखे फास्ट चार्जिंग डेफिनेटली हो जाएगा ठीक है लेकिन दुस्तों यहाँ पर बात करते हैं अगर फास्ट चार्जिंग होने के बाद भी प्रॉब्लिम आ रहा है तो आपको क्या करना होगा तो आप दोस्तों यहाँ प दोस्तों आपके काफी मादद मिलेगा और फास्ट चार्जिंग यहाँ पर हो जाएगा जब आपने फोन को चार्जिंग कर रहा होते हैं तो आप दोस्तों हमेसा जो है अपना यहाँ पर locations को burn कर दीजे सारे साथ दोस्तों आप जो है charging करते वग gaming करना burn कर दीजे ठीक है तो उससे दोस्तों काफी improvement हो जाएगा और charging करते वग आप अपने mobile को site में log करके रख दीजे ताकि अच्छे से अपके phone चार्च हो सके तो यह सारे solution आप यहाँ पर follow कर सकते हैं mobile software दोस्तों एक बहुत अच्छा option है जिसको आप यहाँ पर follow करते हुए solution कर सकते हैं सारे साथ दोस्तों कई बर क्या हो जाते हमारे जो device की पीन होते हैं वो खराब हो जाते हैं ठीक है तो पीन तब खराब होते हैं जब आप दूसरे charger यूज़ करते हैं या फिर आप अपने charger को share करते हैं या फिर किसी दूसरे का charger यूज़ करते हैं तो आपको यह सब avoid करना है यह सब नहीं करना है तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके जो mobile है उसमें आपने कई सारे solution करके देखा फिर भी problem आ रहा है तो आपको दोस्तों किसी भी service center पे जाके mobile को चेक करवाना होगा अगर पीन पे कोई भी damage problem हुआ है पीन बेंट हुआ है ठीक है तो उसको fix करने के बाद ही आपका fast charging शुरू हो जाएगा और यहां पर फोलो कर सकते हैं जब आपके fast charging काम नहीं करते हैं ठीक है तो अब अगर इस option इस वीडियो में मैं आपको जो भी बता है वह फोलो करते हैं तो बिलकुल problem solved आज के लिए दोस्तों पसितने हैं उम्मीद करते हैं वीडियो पसंदे होगा आपको तेंक्स वाचिंग तो जवाँ दोस्तों करें झाल झाल